दोस्तों आज एक cat की रेस्क्यू वीडियो आपको दिखाने जा रहा हूँ। गुजरात की ये वीडियो है। ये cat बहुत बुरी तरीके से फंसी हुई है। घर वालों ने rescue team को बुलाया। rescue team को बुलाने के पीछे ये था कि घर वालों ने पहले बहुत ज़्यादा कोशिश करी, लेकिन बिल्ली बहुत ज़्यादा फंसी होने के कारण काफ़ी ज़्यादा गुस्से में जा काफ़ी ज़्यादा अग्रेशन में थी।
નીકળી જાય.
अभी rescue team चेक कर रही है कि वो बिल्ली ज़िंदा है
નખ નખ
और देख सकते हैं कि इसकी गर्दन काफ़ी हद तक फंसी हुई है।
નખ તો મને ખાજો આ ભાઈને હોજો.
ये इसको पहले घर वालों को काट भी चुकी है निकालने के कारण। अभी rescue team ट्राई करेगी, वो इसको काट भी नहीं सकती जाली को, क्योंकि इसका सर बिल्कुल पूरे का पूरा फंसा हुआ है। अगर काटेंगे तो गले को भी चोट लग सकती है। अभी टीम ट्राई करेगी, पूरा अपना हार्डवर्क करेगी, लेकिन बिल्ली को कितनी ज़्यादा पेन हो रही है ये वीडियो में आप देख सकते हो। उसका सर ऐसे फंसा हुआ है। rescue team को थोड़ा सही ढंग से भी निकालना चाहिए था, लेकिन खैर जैसा उन उनको सही लगा उन्होंने ट्राई किया। टीम बाकी चीज़ें भी चेक कर रही है, लाइक ऑक्सीजन लेवल्स। बिल्ली की जीभ एकदम काली होने लग गई, शुरू हो गई। हाइपोक्सिया वगैरह हो जाता है क्योंकि गर्दन फंसी रहने की वजह से ब्लड भी नहीं आता और ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होती, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बिल्ली को भी।
પેલા શ્વાસ લઈ લેજો, શ્વાસ આવ્યો દે.
धीरे धीरे सांस रुक जाती है और फिर
જીભ એકદમ કાળી પડી. હજુ જો અહીંથી કાઢી છે, લાલ લાલ થવા માંડી ને એટલા માટે મારે આ કરવું પડ્યું.
मुश्किल हो जाती है बचाने को।
શું બેટા,
ભાઈ, આને ખાલી પાછળથી અધ્ધર રાખો, બસ ઊંચી રાખો, બસ.
આવતી રે, આવતી રે.
આયો જીવ આવી જશે.
બાય સર, ચલો
फिर rescue team ने ट्राई किया कि उसके सर को घुमा के निकालने की कोशिश करें, टर्न होगी तो शायद निकल जाए। बिल्ली को उल्टी किया और फिर आसानी से बिल्ली का सर बाहर आना स्टार्ट हो गया,
આ બાજુનો કાન ખેંચો.
क्योंकि जैसे तरीके से फंसी थी वैसे तरीके से निकालें तो आसानी हो गई। तो बिल्ली को इन्होंने बचा लिया, नहीं तो ऐसे फंसी रहती तो शायद ये बच नहीं पाती। गर्दन को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ इसके।
લાઈને દૂધ.
फिर rescue team ने फीड वगैरह दी उसको और उसको थोड़ी राहत मिली।